हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल तो आज मैं आपको मॉल्णिंग का नास्ता बताती हूं कि कैसे बनते हैं आलू के पकोड़े मिर्च के परफेक्ट तो मैंने यहां पर ले लिया है बेशन चार बड़े चमच और इसको जो है मैंने छान लिया है अच्छे से और यहा मौटी है ना ज्यादा पतली है और आगा आप ज्यादा मौट़ करोगे तो पकोड़े अंदर से जो है पक निपाएंगे और यहां पर मसाले लिया है मैंने थोड़ी सी लिए यहां पर अजवाइन और क्योंकि बहुत लोगों को बेशन जो है बादी करता है इसलिए सोड़ा खाना सोड़ा थोड़ा अच्छे से पकोड़ी बनते हैं और आपकी मर्जी आप डाल भी सकती है फिर तो स्कीप कर सकती हो आपकी इच्छा है वह थोड़ा से हां पर मैंने लिया है नमक नमक आप अपने टेस्ट का कोड़िंग डाले कमिया ज्यादा कर सकते हो अब तो बहुत अच्छा पेश्ट बनता है वह बिल्कुल नहीं बनती बहुत लोगों की शिकायते होती है कि हमारे बेशन में जो गांठे पड़ जाती है वह इसी वज़े से पड़ती है कि आप खटा पानी डाल दे तो एक बार में तो ऐसा कभी ना करें आप कड़ी बनाते हो पक करके ही डाले तभी बहुत अच्छा पेश्ट बनता है आप देख सकते हो मेरे बेशन में बिल्कुल भी गुल्ठी नहीं बनी तो चलिए इसको रख देते हैं पांच मिनट के लिए रैस्ट करने के लिए यहां पर ले लिए मैंने हारी मिर्च और ज्यादा नहीं लिए चार तीकी ले सकते हो और जिसको तीका खाना पसंद नहीं है और मिर्च के पकोड़े ज्यादा पसंद है वह यह वाली मर्च नहीं होती और यहां पर मैंने ले लिए पीसी खटाई इसी में मैंने मिक्स कर दिया था साधा नमाग जो हम घर में यूज करते हैं वो टेस्ट के और यहां पहले लिए बेशन इसमें मैंने डाल दी है आलू तो चले बनाते हैं मेरत यहां पर तेल हो गया है गरम और आगर आपको यह रैसेपी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन प्रेस कर देना जिसा जो है आपको नएने वीडियो मिलती रहेंगी रेसेपीस जो डेली ब्लोग होते मेरे वो मिलते रहेंगे आपको तो ये देखिए मेरे पकोड़े सिख चुके हैं तो मैंने आप एक पेपर में निकाल लिया है ताकि इसका एक्स्ट्रा जो ओयल है वो सारा पेपर पे निकल जाए तो ये देखिए बनके तयार हो गए है आलू के पकोड़े और मिर्च के पकोड़े बहुत टेस्टी लगते हैं आप सुबा सुबा नास्ता में करिए चाए के साथ गर्मा गर्म तो चलिए वीडियो का आइंड कर देते हैं मिलते हैं अपने एक नई वीडियो के साथ जब तक के लिए बाई बाई टाटा